Hey guys, welcome back to my YouTube channel. अभी थोड़े टाइम पहले मैंने sbi से रिलेटेड video बनाई थी, like auto sweeping facility SBI में कैसे वर्क करती है। बट उस video क्रिएट करने के बाद अभी एफडी के जो इंटरेस्ट रेट्स है उनमें बहुत ज़्यादा चेंज आ चुका है एंड इसलिए ये video में मुझे अपडेट करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। सो, इस video में sbi में जो ऑटो स्वीपिंग फैसिलिटी होती है हम उसको पूरा कवर करेंगे एंड जो भी अभी एडिशनल चीज़ें ऐड हुई है मैं वो भी इस video में बताऊंगा। बाकी ऑटो स्वीपिंग फैसिलिटी से रिलेटेड अगर आपको और कोई बैंक की video देखनी है तो वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उन बैंक्स के ऊपर डेफिनेटली वीडियोस क्रिएट करूंगा। सो video को स्टार्ट करते हैं एंड आगे बढ़ने से पहले video को लाइक जरूर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। So yeah let's start the video. So SBI में जो ऑटो स्वीपिंग फैसिलिटी होती है उसको हम मल्टी ऑप्शन डिपॉजिट स्कीम भी बोलते हैं। एंड अगर आप मल्टी ऑप्शन डिपॉजिट स्कीम को अवेल करना चाहते हैं तो उसके लिए कुछ सेट ऑफ कंडीशंस होती है जो आपको फुलफिल करना ज़रूरी है एंड उन कंडीशंस को फुलफिल करने के बाद आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। जब भी हम इसके लिए ऑप्ट करते हैं तो उस टाइम पर जो भी एफडी रेट चल रहा होता है वो हमें मिल जाता है। सो, जैसे कि आपको ऑटो स्वीपिंग फैसिलिटी के बारे में पता ही होगा, बट मैं यहाँ पर एक बार उसको शॉर्ट में बता देता हूँ। ये बेसिकली कॉम्बिनेशन होता है आपके सेविंग्स अकाउंट का एंड उस पर आप एफडी का इंटरेस्ट अर्न कर सकते हैं। सिंपली आपको एक लिमिट सेट करनी होती है एंड उस लिमिट के ऊपर जो भी पैसा आपके अकाउंट में होगा उसकी ऑटोमेटिकली एफडी क्रिएट हो जाएगी एंड जो एफडी पर रिटर्न मिलेगा वो कुछ बैंक्स ऑटोमेटिकली डिसाइड करते हैं एंड कुछ बैंक्स आपको ऑप्शन देते हैं, लाइक आप उसमें सिलेक्ट कर सकते हैं आपको एफडी कितने टाइम की क्रिएट करनी है। आप एफडी एक साल की क्रिएट कर सकते हैं या फिर दो साल की, तीन साल की, जैसे आपको सिलेक्ट करना है। बट जो बैंक ऑप्शन नहीं देती है उन बैंक्स के लिए उनका एक सेट ऑफ टाइम पीरियड होता है एंड उतने टाइम पीरियड के लिए आपको एफडी क्रिएट करके रखनी होती है। एंड अगर आप गलती से एफडी को ब्रेक कर देते हैं तो आपको पेनल्टी चार्जेस पे करना पड़ता है। sbi में एक चीज़ काफ़ी अच्छी है, आप अपना टाइम ड्यूरेशन लाइक आपको कितने टाइम के लिए एफडी क्रिएट करना है वो आप खुद सिलेक्ट कर सकते हैं एंड उसके अकॉर्डिंग जो आपको एफडी का इंटरेस्ट मिल रहा है वो ऑटो स्वीपिंग फैसिलिटी में आपको मिल जाएगा। सो, जैसे कि आपको पता ही है, अगर आपको एक साल की एफडी क्रिएट करनी है तो उसके लिए आपको कुछ अलग इंटरेस्ट मिलता है। अगर आप 45 डेज से लेकर लाइक 60 डेज की कुछ एफडी क्रिएट करते हैं तो उसके लिए अलग इंटरेस्ट मिलता है। तो यहाँ पर मैं एक चार्ट मेंशन कर दूंगा सो that उसमें आपको सारे टाइम ड्यूरेशन एंड अभी के जो एफडी रेट्स मिल रहे हैं, लाइक जो इंटरेस्ट मिल रहा है वो आपको दिख जाए। अभी करंटली मार्केट में इंटरेस्ट बढ़ चुका है जो आपकी एफडीज होती है उन पर। सो, अभी बहुत अच्छा टाइम है, अगर आपको एक आधी एफडी क्रिएट करके रखनी थी तो आप वो कर सकते हैं। एंड डेफिनेटली अगर आपका sbi में अकाउंट है तो आपको ऑटो स्वीपिंग फैसिलिटी को एक्टिवेट करा लेना चाहिए। यहाँ पर हमें एक चीज़ ध्यान रखनी पड़ेगी, अगर आपका जो भी पैसा होगा वो एफडी में जाएगा। जैसे मैंने आपको बताया था हमें एक लिमिट सेट करनी होती है एंड उस लिमिट के ऊपर जो भी पैसा होता है वो एफडी में ऑटोमेटिकली चले जाता है लाइक ऑटो स्वीपिंग के थ्रू। सो आपको ये चीज़ का ध्यान रखना है, लाइक इसमें मिनिमम एक साल की एफडी तो आपको क्रिएट करनी ही पड़ती है जो ऑटोमेटिकली आपकी हो जाती है ऑटो स्वीपिंग के थ्रू।
तो अगर आप उसको ब्रेक करते हैं किसी रीजन से तो यहाँ पर बैंक आपको इंटरेस्ट को चार्ज करेगा। लाइक ये चीज ध्यान में रखना काफी ज्यादा जरूरी है, क्योंकि अगर आपने बाय चांस आपके सेविंग्स अकाउंट में पैसा ऐड कर दिया एंड उसकी एफडी क्रिएट हो गई, सो आप उसको ब्रेक नहीं कर पाएंगे विदाउट पेनल्टी चार्जेस। आपको पेनल्टी चार्जेस पे ही करना पड़ेंगे अगर आपने उस एफडी को ब्रेक कर रहा है तो। sbi में अगर आपको auto sweep facility activate कराना है तो मिनिमम थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज के ऊपर ही हो पाती है। लाइक आपके सेविंग्स अकाउंट में मिनिमम थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज होना चाहिए एंड अगर उससे जो भी ऊपर का पैसा होगा वो एफडी में ऑटोमेटिकली क्रिएट हो जाएगा। आप इसके लिमिट फोर्टी फाइव थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं, बस वो थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ से ऊपर होनी चाहिए। sbi में जो ऑटो स्वीप इन होता है इसकी थ्रेशोल्ड लिमिट थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ होती है एंड इसके लिए आपको टेन थाउजेंड रुपीज़ की एफडी भी एक क्रिएट करनी होती है। सो फॉर एग्जाम्पल आपने अकाउंट में फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ डाले, सो आपके अकाउंट को पता पड़ जाएगा थर्टी फाइव थाउजेंड के ऊपर रुपीज आए हैं इसमें एंड ये जो थर्टी फाइव थाउजेंड से ऊपर का दस हजार रुपए है इसकी ऑटोमेटिकली ये एफडी क्रिएट कर देगा। जैसे कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था, आप जब भी एफडी ब्रेक करते हैं आपको कुछ पेनल्टी चार्जेस यहाँ पर पे करने पड़ते हैं। सो अगर आपकी एफडी पाँच लाख रुपए से कम की होगी तो आपको पॉइंट फाइव परसेंट ट्रांजेक्शन अमाउंट का पे करना पड़ेगा अगर आप अपनी एफडी ब्रेक कर देते हैं तो। एंड अगर आपकी एफडी पाँच लाख रुपए से ऊपर की है तो आपको एक परसेंट की पेनल्टी वहां पर पे करनी पड़ेगी। सो ये बेसिकली सारी इन्फॉर्मेशन थी sbi की ऑटो स्वीपिंग फैसिलिटी से रिलेटेड। मैंने और कुछ भी वीडियोस क्रिएट करी है उसको मैं ऊपर आई बटन पर लिंक कर दूंगा सो that आप वहां जाकर वो वीडियोस को देख सकते हैं। ये सारी ऑटो स्वीपिंग फैसिलिटी की प्लेलिस्ट में ही एडेड है। अगर हम इसको शॉर्ट में समराइज करें तो इसके कुछ एडवांटेजेस हम एक बार देख लेते हैं। तो sbi में जब भी हम ऑटो स्वीपिंग फैसिलिटी क्रिएट करते हैं तो इसमें आपको ये टाइम पीरियड चूज करने का ऑप्शन देता है। लेकिन इसका बहुत बड़ा एडवांटेज है, आप एक साल की या फिर दो साल की कोई भी एफडी क्रिएट कर सकते हैं एंड ये आपके पास ऑप्शन रहेगा चूज करने का। सेकंड, अभी जो इंटरेस्ट रेट हमें मिल रहे हैं बैंक में वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो चुके हैं पहले के टाइम से। सो, अभी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है एंड sbi भी आपको काफ़ी अच्छे इंटरेस्ट रेट दे रहा है। जैसे कि मैंने बोला, मैं यहाँ पर इसका चार्ट मेंशन कर दूंगा सो that आपको टाइम पीरियड के अकॉर्डिंग यहाँ पर इंटरेस्ट रेट्स दिख जाए। सो, ये कुछ इसके एडवांटेजेस थे। अगर हम डिसएडवांटेज की बात करते हैं तो अगर आपने पैंतीस हजार रुपए से ऊपर का कुछ भी अमाउंट अपने बैंक में डिपॉजिट करा है तो उसकी तो ऑटो स्वीपिंग के थ्रू ऑटोमेटिकली एफडी क्रिएट हो जाएगी, क्योंकि मैंने यहाँ पर थ्रेशोल्ड लिमिट सेट करके रखी है। बाकी आपको अपने अकॉर्डिंग उसकी थ्रेशोल्ड लिमिट सेट करना है। बट इन केस अगर आप उन पैसों को विड्रॉल करना चाहते हैं आपकी एफडी कंप्लीट होने के पहले, तो आपको यहाँ पर एक पेनल्टी पे करना पड़ेगी, जैसे कि मैंने आपको वीडियो में बताया। ये काफी बड़ा इसका डिसएडवांटेज है एंड आई थिंक आप अगर लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम के लिए पैसा रखने वाले अपने अकाउंट में तो ही आपको ऑटो स्वीपिंग फैसिलिटी यहाँ पर एक्टिवेट करानी चाहिए, क्योंकि ऐसे तो प्री मेच्योर विड्रॉल पर आपका पैसा यूं ही कट जाएगा पेनल्टी चार्जेस पे करने में। बाकी एज सच इसका और कोई डिसएडवांटेज नहीं है। मैं जल्दी ही बाकी बैंक्स के वीडियोस क्रिएट करने वाला हूँ। सो गाइस, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना एंड इस वीडियो को लाइक कर देना अगर आपको ये हेल्पफुल लगी हो। See you guys in the next video.